Hello friends, welcome to Knowledge Stream. Knowledge Stream channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम general science ecology environment topic में से एक महत्वपूर्ण टॉपिक है Nitrogen Fixation का, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। कौन-कौन से एंजाइम इन्वॉल्व होते हैं, Nitrogen Fixation क्या है और ये कैसे, मीडियम क्या है इसका जिससे Nitrogen Fixation होता है, ये पढ़ेंगे। तो चलिए आज की शुरुआत करने से पहले आ, जो Knowledge Stream channel है इसको सब्सक्राइब करें और शेयर करें और बेल आइकन दबाएँ ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो Nitrogen Fixation के, के बेसिकली जो होता है वो तीन तरीके से होता है। जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन है, जो कि इस कंपोजिशन 78.1% है, वो उसको प्लांट यूटिलाइज करते हैं अपने बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ के लिए। तो ये नाइट्रोजन प्लांट तक कैसे पहुंचता है, आ, यही ही Nitrogen Fixation है। और ये जब इस बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ यूटिलाइज के लिए प्लांट जो एब्जॉर्ब करते हैं नाइट्रोजन, वो एक साइकिल के थ्रू दोबारा एटमॉस्फेयर में रिलीज़ कर देते हैं। इसी प्रकार जो है ना एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन जो है ना अल्टीमेटली प्लांट यूटिलाइज करते हैं। तो Nitrogen Fixation के तीन तरीके हैं। First micro organism, micro organism जो भी होते हैं जैसे bacteria, blue green algae, A L G I, ये नाइट्रोजन फिक्स करते हैं। दूसरा ह्यूमन के द्वारा भी Nitrogen Fixation होता है, इंडस्ट्रियल प्रोसेस होता है जैसे फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजर, फर्टिलाइजर के थ्रू भी Nitrogen Fixation होता है। थर्ड है एटमॉस्फेरिक फिनोमिना, जैसे हमारे लाइटिंग और थंडर होते हैं, उनके थ्रू भी Nitrogen Fixation होता है। Nitrogen Fixation में क्या होता है कि अमोनियम आयन बनता है, जो कि नाइट्रोजन से डायरेक्टली अमोनियम आयन जो बनता है, ammonium ion A M O N I U M, जो कि एन एच फोर प्लस इसका सिंबल है, केमिकल सिंबल, उसको बेसिकली इस नाइट्रोजन को अमोनियम आयन में कौन-कौन से बैक्टीरिया जो इसको जो कन्वर्ट करते हैं, फिक्स करते हैं, वो है फर्स्ट नंबर पे फ्री लिविंग बैक्टीरिया, जिसे नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया भी बोलते हैं, N I T R I F Y N G, nitrifying bacteria बोलते हैं। और इसको दो पार्ट में अगर डिवाइड कर सकते हैं, पहला है एरोबिक और दूसरा है anaerobic. Aerobic means in presence of air. अगर जो Nitrogen Fixation में नाइट्रोजन को अमोनिया में जो, आ, कन्वर्ट हो, कन्वर्जन होता है, उसमें अगर एयर का प्रेजेंस रहता है उसे एरोबिक फिक्सेशन कहते हैं। अगर इन एब्सेंस ऑफ एयर होता है उसे एनएरोबिक फिक्सेशन कहते हैं। तो एरोबिक फिक्सेशन में जो, आ, बैक्टीरिया, आ, पार्टिसिपेट करते हैं aerobic in presence of air basically, उसमें Azotobacter, A Z O T O B A C T O R, Azotobacter, और, अ, जो सेकंड बैक्टीरिया है Azomonas, A Z O M O N S Azomonas और Azospirillum A Z O S P I R I double L I U M Azospirillum. तो ये तीन बैक्टीरिया हैं, एरोबिक बेसिकली बैक्टीरिया हैं। इन प्रेजेंस ऑफ एयर ये नाइट्रोजन को अमोनियम आयन में कन्वर्ट करते हैं। वहीं पर anaerobic means absence of air में जो कन्वर्जन होता है वो Clostridium C L O S T R I D I U M Clostridium bacteria होता है और Chlorobium C H L O R O B I U M Chlorobium bacteria जो होता है वो एन एरोबिक बैक्टीरिया जो कि नाइट्रोजन को अमोनियम आयन में फिक्स कर देता है। तो ये बैक्टीरिया जो हैं डायरेक्टली एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। सिंबॉलिक नाइट्रोजन बैक्टीरिया क्या होते हैं, जो कि एक सिंबॉलिज्म मीन्स एक स्पीसीज दूसरे को जो है ना कुछ प्रोवाइड करती है, कुछ जैसे लाइक भोजन हो गया या पानी हो गया, दूसरी स्पीसीज उसको जो है ना इन रिटर्न कुछ प्रोवाइड करती है। तो ऐसा रिलेशन जो है ना सिम्बायोटिक रिलेशन होता है। जैसे कि हम जानते हैं राइजोबियम, राइजोबियम एक सिम्बायोटिक नाइट्रोफाइंग बैक्टीरिया है जो कि जानते हैं कि जो हमारे <clears throat> लेगुमिनस प्लांट्स हैं जो कि दालें होती हैं उनकी जड़ों में जो है ना लेगुमिनस बैक्टीरिया पाए जाते हैं, वो बैक्टीरिया जो है ना राइजोबियम बैक्टीरिया होते हैं। Living in association of leguminous plants like जो जितने भी दालें होती हैं, खासकर जो है ना मूंग हो गया, मसूर हो गया, उड़द हो गया और अदर लेगुमिनस प्लांट में, एंड नॉन लेगुमिनस जो रूट नोडुल होते हैं उनमें पाया जाता है ये राइजोबियम, जो डायरेक्टली एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन लेता है और उसको फिक्स करता है। यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण एग्जाम्पल है जो कि एग्जामिनेशन में बहुत बार पूछे जा चुके हैं कि ये जो चीज़ें हैं, ये जो स्पीसीज़ हैं, ये प्लांट हैं, इनमें कौन सा बैक्टीरिया पाया जाता है। तो जो क्लूव होता है यानी लौंग, लौंग में राइजोबियम ट्राइफोली ये बैक्टीरिया पाया जाता है जो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है क्लू यानी लौंग में। अल्फा अल्फा ग्रास जो होती है उसमें Rhizobium meliloti, M E L I L O T Y, meliloti alfalfa grass में पाया जाता है। बीन जो होते हैं, जो हम बीन यूज यूटिलाइज करते हैं, उसमें Rhizobium phaseoli means P H A S E O L I phaseoli ये पाया जाता है। जो पी होती है, मटर होती है, उसमें Rhizobium leguminosarum, L E G U M I mino सोरम। लेगुमिनोसोरम जो है ना, ये पाया जाता है पी में, मटर में और सोयाबीन में वहीं पर ही, जो कि कई बार एग्जामिनेशन में पूछा जाता है कि सोयाबीन में Rhizobium japonicum J A P O N I C U M ये राइजोबियम जैको जैपोनिकम है, ये आ, पाया जाता है आ, इसके रूट्स में सोयाबीन के। और कॉपिया होते हैं ये जो कॉपिया में राइजोबियम राइजोबियम स्पेशल ये एक बैक्टीरिया होता है राइजोबियम राइजोबियम स्पेशल ये पाया जाता है इसमें कॉपिया में। तो कुछ महत्वपूर्ण एग्जाम्पल है जो एग्जामिनेशन में बहुत पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। तो ये डायरेक्टली नाइट्रोजन को अमोनियम आयन में कन्वर्ट कर देते हैं। वहीं अगर हम ब्लू ग्रीन एल्गी जो होते हैं, जो Nitrogen Fixation में पार्ट्स करते हैं, वो कौन कौन से होते हैं blue green algae? Anabaena, A N A B N A, Anabaenopsis और नोस्टोई। एना बाई एन ओ पी बाइनॉप्सिस और नोस्टोई, N O S T O E और स्पाइरुलिना, स्पाइरुलिना ये ब्लू ग्रीन एल्गी हैं जो Nitrogen Fixation में पार्ट करते हैं। एक बार और मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। A N A B N A Anabaena, Ana B A E N O P S I S Anabaenopsis और N O S T O E Nostoc और S P I R U L I N A spirulina, spirulina. तो ये ब्लू ग्रीन एल्गी है। जैसे कि ये नाइट्रोजन को अमोनियम आयन में कन्वर्ट कर देते हैं तो अमोनियम आयन फाइनली फिर ऑक्सीडाइज होता है किसमें? नाइट्राइट आयन में, N I T R I nitrites, N O two minus. ये किसके थ्रू होता है? ये एक बैक्टीरिया होता है Nitrosomonas, N I T R O S O M O N S. Nitrosomonas क्या करता है, जो अमोनियम आयन हमारा कन्वर्ट हुआ है डायरेक्टली एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन से, उसको नाइट उसको नाइट्राइट्स में कन्वर्ट करता है नाइट्रोसोमोनास। जो नाइट्रेट्स अभी बना एन ओ टू माइनस, वो ट्रांसफॉर्म हो जाता है नाइट्रेट आयन में एन ओ थ्री माइनस, जो कि कौन सा बैक्टीरिया है? नाइट्रोबैक्टर। तो नाइट्रोबैक्टर फाइनली जो है ना नाइट्रेट्स आयन को नाइट्रेट आयन में कन्वर्ट करता है। और यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि एग्जामिनेशन में पूछा गया कि जो प्लांट हैं वो कौन सा जो फॉर्म ऑफ नाइट्रोजन जो है ना यूटिलाइज करते हैं, तो वो है nitrate ion, N I T R eight nitrate ion जो है ना प्लांट्स यूटिलाइज करते हैं finally in his biological activities के लिए। बायो जियो केमिकल प्रोसेस जो होता है विद इन द प्लांट जो है ना, जिसमें एंजाइम्स पार्टिसिपेट करते हैं, तो उसमें फाइनली जो है ना यही नाइट्रेट आयन है N O three minus nitrate.
जो कि पार्टिसिपेट करता है। Though some plant takes ammonium ion directly by the most of the plant take in the form of nitrate. तो ये हमने डिस्कस किया कि कुछ प्लांट है वो अमोनियम आयन डायरेक्टली लेते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द प्लांट जो है ना नाइट्रेट आयन ही लेते हैं अपने बायो बायो जियो केमिकल प्रोसेस के लिए। प्लांट जो है ना फाइनली कन्वर्ट नाइट्रेट आयन को एमिनो एसिड में, which are building block of protein. जैसा हमने बायोलॉजी बायो जियो केमिकल प्रोसेस जो भी होता है वो उसमें प्लांट्स के अंदर उसमें जो नाइट्रेट आयन है वो फाइनली कन्वर्ट होता है एमिनो एसिड में, जो कि बिल्डिंग ब्लॉक है प्रोटीन का। During excretion and upon death nitrogen is return to the soil in the form of ammonia. जो भी प्लांट आफ्टर लाइफ उसकी फिनिश हो जाती है या एक्सक्रीशन होता है एनिमल्स में भी और अदर स्पीसीज में भी, तो फाइनली जो है ना nitrogen return to the soil in the form of ammonia he return होती है। तो इस तरीके से जो है ना नाइट्रोजन जो एटमॉस्फेयर से जो है ना फाइनली सॉइल में फिक्स हो जाती है in the form of ammonia. In the soil and ocean special denitrifying bacteria भी पाए जाते हैं सॉइल और ओशियन में। अब ये जो अमोनिया है वो सॉइल में मिक्स हो गई है आइदर एक्सक्रीशन की वजह से, जो भी हम अपशिष्ट पदार्थ होते हैं उनको रिलीज़ करते हैं, और या तो डेथ के बाद जो है ना ये रिलीज़ हो जाता है nitrogen in the form of ammonia. अब जो सॉइल में अमोनिया पहुंच गई है उसमें सॉइल या ओशियन में, उसको जो है ना डीनाइट्रीफाइंग अमोनिया को फिर से जो है ना नाइट्रोजन में कन्वर्जन होता है, क्योंकि साइकिल कंप्लीट करनी है नाइट्रोजन साइकिल की, तो डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया जो है ना पाए जाते हैं। कौन से हैं? स्यूडोमोनास। तो स्यूडोमोनास एक डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया है जो फाइनली अमोनिया को जो एक्सक्रीशन और डेथ के द्वारा जो ज़मीन में जो है ना अर्थ में मिक्स हुआ है उसको जो है ना फाइनली नाइट्रोजन में कन्वर्ट कर देता है और वो एस्केप हो जाती है एटमॉस्फेयर में। Convert nitrate into the elemental nitrogen and nitrogen escape into the atmosphere. इस तरीके से नाइट्रोजन साइकिल को जो है ना कंप्लीट हो जाता है। तो फाइनली नाइट्रोसोमोनास जो है ना Pseudomonas, Pseudomonas P S E D U O Pseudomonas जो कन्वर्ट करता है नाइट्रेट को एलिमेंटल नाइट्रोजन में, मीन्स एन टू में, और रिलीज हो जाता है एटमॉस्फेयर में। ये हमने एक प्रोसेस पढ़ लिया कि जो हमारे बैक्टीरियाज होते हैं वो किस तरीके से Nitrogen Fixation करते हैं। और हम ह्यूमन एक्टिविटीज़ के बारे में जानते हैं कि जो फसल उगाया जाता है उसमें फर्टिलाइज़र की यूटिलाइज़ किया जाता है, जिससे डायरेक्टली जो प्लांट्स होते हैं वो नाइट्रोजन का इस्तेमाल करते हैं। और फाइनली जो है ना वो नाइट्रोजन जो मिक्स हो जाती है सॉइल में, उसको जो है ना डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया है स्यूडोमोनास, वो कन्वर्ट कर देता है नाइट्रोजन में। तो इस तरीके से वो भी साइकिल कंप्लीट हो जाती है। अब जो हमारा नेचुरल फिनोमिना है उसकी तरीके से वो कैसे उसमें नाइट्रोजन का कन्वर्जन होता है आ, वो देख लेते हैं कि जो हमारे पीरियोडिक थंडरस्टॉर्म जो लाइटिंग वगैरह बिजली कड़कती है उसकी वजह से भी एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन जो है ना वो फिक्स होती है। वो कैसे होती है? Convert gaseous nitrogen into ammonia and nitrate ion. जो भी थंडरस्टॉर्म या लाइटिंग है वो डायरेक्टली कन्वर्ट करता है नाइट्रोजन को नाइट्रेट आयन में, which reach to the earth surface through the precipitation. जैसे बारिश होती है, अब ये आयन बारिश में मिक्स होके जो है ना ज़मीन पर पहुँचते हैं और इसको जो है ना प्लांट यूटिलाइज करते हैं। वहाँ पर दोस्तों जो केमिकल प्रोसेस चलता है वहाँ पर बेसिकली क्या है कि जो हम समराइज़ कर सकते हैं कि जो हमारा नाइट्रेट्स पहुँचा है वो कन्वर्ट हो जाता है नाइट्राइट्स में। ये रिवर्स प्रोसेस है, जब फाइनली प्लांट्स को नाइट्रेट्स मिल जाता है वो रिवर्स प्रोसेस कैसे कन्वर्ट होता है डीनाइट्रीफाइंग में, वो नाइट्रेट्स जो है ना नाइट्रेट्स में कन्वर्ट होता है, फिर वो नाइट्रेट्स ही एन टू गैस में और अमोनिया में फाइनली कन्वर्ट हो जाती है और एटमॉस्फेयर में पहुँच जाती है। और ये डीनाइट्रिफिकेशन कैसे होता है, वो थायोबैसिलस बैक्टीरिया है और माइक्रोकोकस और स्यूडोमोनास, ये तीन बैक्टीरिया हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया मीन्स फाइनली जो सॉइल में आफ्टर एक्सक्रीशन डेथ से जो नाइट्रोजन पहुंचती है उसको दोबारा से नाइट्रोजन गैस में कन्वर्ट होता है। नाइट्रेट्स को कन्वर्ट करते हैं नाइट्राइट्स में, नाइट्रेट्स फाइनली नाइट्रोजन गैस में कन्वर्ट हो जाती है और वो एटमॉस्फेयर में रिलीज होती है। तो डीनाइट्रिफिकेशन बैक्टीरिया है, डीनाइट्रिफिकेशन बैक्टीरिया कौन कौन से हैं? थायोबैसिलस, माइक्रोकोकस और स्यूडोमोनास, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बैक्टीरिया हैं जो एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। तो इस तरीके से आज के लेक्चर में हमने Nitrogen Fixation के बारे में पूरा स्टडी कर लिया। इससे बाहर एग्जामिनेशन से नहीं पूछा जाएगा, ये एक गारंटी है। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you very much.